नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, लाइब्रेरियन यानी कि पुस्तकालय अध्यक्ष भर्ती 2018 थर्ड ग्रेड लाइब्रेरियन जिसको कहते हैं, उसके दोस्तों 674 चयनितों को जिला आवंटन किया जा रहा है। क्योंकि थर्ड ग्रेड है तो चाहे थर्ड ग्रेड शिक्षक हो या फिर आपके लाइब्रेरियन हो, उनको जिला आवंटित किया जाता है। फिर उनका जो है आगे की प्रोसेस रहती है Counselling वगैरह। तो दोस्तों Counselling जो है वो 3 सितंबर से शुरू होने वाली, तो लगभग एक सप्ताह से भी कम का समय है। अब इसमें आपको पता होगा कि कोई भी सरकारी जॉब लेते हैं तो उसमें आपको दहेज नहीं लेने का घोषणा पत्र जो है वो भरना पड़ता है। अगर शादी कर ली है तो दहेज नहीं लिया है ऐसा जो है आपको शपथ पत्र देना होता है। तो दोस्तों पुस्तकालय अध्यक्ष भर्ती 2018 में न्यायालय का स्थगन आदेश हटते ही 674 यानी कि पौने सात सौ अभ्यर्थियों जो चयनित हो चुके हैं पहले, उनको नियुक्ति के लिए यानी कि ज्वाइनिंग जिसको पदस्थापन भी कहते हैं, उसके लिए दोस्तों अब जो है जिला आवंटन किया गया है। चयनित अभ्यर्थियों के पदस्थापन के लिए जिला स्तर पर Counselling 3 सितंबर को आयोजित होने वाली है। साथ ही भर्ती में अब तक प्रशैक्षणिक योग्यता फर्जी पाए जाने वाले 9 अभ्यर्थियों के विरुद्ध नियमानुसार आवश्यकता कानून कार्रवाई जो है वो की जाएगी। जैसे आपको पता है, चाहे फायरमैन वाली भर्ती हो चाहे लाइब्रेरियन की, इनका एक 6 महीने से लगा के 1 साल का छोटा सा एक कोर्स होता है और वो कोर्स जो है किया हुआ होना चाहिए। उसी के साथ आपकी जो है 12th या बैचलर की डिग्री भी होनी चाहिए। जो भी अलग अलग शर्तें हैं उस बेसिस पे ही भर्तियाँ होती है। तो बहुत सारे अभ्यर्थी क्या करते हैं, ऐसा फेक सर्टिफिकेट बना लेते हैं और उन्होंने ओरिजिनली 6 महीने या 1 साल कोई ऐसी ट्रेनिंग नहीं की होती है, नहीं इस प्रकार का कोई प्रशिक्षण उन्होंने प्राप्त किया होता है, फिर भी वो फर्जी सर्टिफिकेट के बेसिस पे इस भर्ती में शामिल हो जाते हैं। अब उनके विरुद्ध जो है कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। शिक्षा निदेशक सौरभ स्वामी ने बताया कि जो है अभ्यर्थी को Counselling में अन्य दस्तावेजों के साथ साथ दहेज नहीं लेने का घोषणा पत्र भी लाना है। इसके अलावा पदस्थापन संबंधी जो भी आपत्ति होगी तो कार्यकरण के पश्चात 15 दिवस की अवधि में जो है जिला शिक्षा अधिकारी माध्यमिक द्वारा निदेशालय स्तर से जारी Counselling दिशा निर्देश के तहत अपनी परिवेदना दे सकते हैं, उनको कोई अगर समस्या है तो। तो पूरी ऑलमोस्ट थर्ड ग्रेड वाली ही प्रोसेस है, वो थोड़ी बड़े स्तर पे होती है क्योंकि अभ्यर्थी बहुत सारे होते हैं, इसमें थोड़े से कम है तो ये थोड़े छोटे स्तर पर है। और फिर आपके जो है ज्वाइनिंग के बाद आपके चाहिए होगा जो है पुलिस वेरिफिकेशन, जिस जगह आप रहते हो नज़दीकी थाने से, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन। और साथ में आपके चाहिए होगा मेडिकल वेरिफिकेशन, जिस जगह आप ज्वाइनिंग करोगे उसका जो जिला अस्पताल है सबसे बड़ा, वहाँ के जो सबसे हेड डॉक्टर है उनके या उनके कोई असिस्टेंट रखे हुए हैं, उनके द्वारा चेकअप होगा और उसी पे बेस पे आपको जो है मेडिकल सर्टिफिकेट, चिकित्सा प्रमाण पत्र या फिर स्वस्थ होने का प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। तो दोस्तों ये सारी प्रक्रिया रहेगी। बाकी जो भी नेक्स्ट अपडेट आएगी, Counselling 3 तारीख से है, तो वो जानकारी मैं आप तक पहुँचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।